नमस्कार दोस्तों, मैं Lalita Agarwal PSSM blessings audio team Kolkata से बोल रही हूँ। पिछली कड़ी में हमने जाना कि लेखक ने प्रकृति के साथ रहकर अपनी सांसों पर काम कर किस तरह अपने आप को स्वस्थ किया। ऑडियो नंबर थर्टी थ्री में हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे, जिसका नाम है समर कैंप। यह उस साल की बात है जब मेरी मम्मी ने मुझे स्पोर्ट्स क्लब के साथ तीन महीने के लिए समर कैंप में भेजा था। पंद्रह छात्र और हमारे शिक्षक हम सभी कैंप के लिए मारमरा के समुद्र में स्थित एक सुंदर द्वीप पर पहुँचे, जिसका नाम था किनालियाडा। यह जगह चारों तरफ़ ऊँचे पहाड़ों और लंबे पाइन के पेड़ों से घिरी हुई थी। मुझे पेड़ों के नीचे बैठना, दूर से समुंदर, उस पर चलती हुई नाव और जहाज़ों को देखना, पाइन के पत्तों की सरसराहट का रहस्यमय संगीत सुनना, फूलों की खुशबू को अपने में आत्मसात करना बहुत सुखद लगता था। हमारे शिक्षक एक बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे। उन्होंने हमें आर्मेनियन कविताओं को पढ़ना सिखाया, वहाँ की संस्कृति और पेगन धर्म के बारे में भी बताया। ब्रह्म मुहूर्त में हम समुंदर में तैरने जाया करते और तब तक तैरते जब तक कि हमारे नाश्ते का समय नहीं हो जाता। दोपहर के खाने के बाद हम पाइन के वृक्षों के नीचे ही लेट जाते और शाम को फिर समुंदर में तैरने चले जाते और सूर्यास्त के बाद ही आते। हम सभी मिलकर रात का भोजन बनाते और खाने के बाद हमारा ज्ञान लेने का सत्र शुरू होता। हमें कहानियाँ सुनाई जाती, हम आपस में अपने अनुभव साझा करते, एक साथ खेलते और करीब दस बजे हम सोने जाते। हम सभी को इस द्वीप पर बहुत आनंद आ रहा था। साथ ही हम अनुशासन भी सीख रहे थे। हम सभी को अपने शिक्षक बहुत प्रिय लगने लगे थे। उनका जीवन में एक लक्ष्य था। उनके उनके लिए इस जीवन का एक अर्थ था और उन्होंने जीवन के इस अर्थ को हम तक पहुँचाने की कोशिश की। तीन सप्ताह तक कैंप में रहने के बाद एक दिन हम सब एकत्रित हुए। उन्होंने हम सबसे कहा, आज इस कक्षा के बाद इसी समय से तीन दिन के लिए हम सभी मौन धारण करेंगे। कोई किसी से बात नहीं करेगा। अगर गलती से किसी ने कुछ बोल दिया या फुसफुसा कर भी कुछ कहना चाहा तो उसे यह ध्यान रखना पड़ेगा कि दोबारा इस तरह की गलती न हो। तीन दिन खत्म होने पर हम सभी अपने अनुभव शेयर करेंगे। ऐसा कहकर वह चले गए।
शुरू में तो हमें बहुत हँसी आई और थोड़ा अटपटा भी लगा, लेकिन थोड़े ही समय में हम इसके प्रति गंभीर हो गए। दिन के समय हम सभी एक साथ दल बनाकर रहने लगे। दूसरे दिन हमें मौन रहना ज़्यादा स्वाभाविक लगने लगा। हम बिना कोई शब्द बोले अपने भावों को दूसरे तक पहुंचाना आ गया था और तीसरे दिन हमें इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ी। हम एक दूसरे के बैठने उठने के ढंग और चेहरे को देखकर ही सब कुछ समझ जाते। तीसरे दिन सूर्यास्त के बाद हमारे शिक्षक ने हमें एकत्रित किया और कहा, शाबाश, तुम सबने बहुत बढ़िया किया, मैं बहुत खुश हूँ। अब हम अपने अनुभव शेयर करेंगे। उन्होंने कहा, जॉन, तुम शुरुआत करो। जॉन कुछ देर तक मौन ही रहा, लेकिन हमें जरा भी आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि तीन दिन तक मौन रहने के बाद मौन हमारे लिए एक स्वाभाविक स्थिति बन चुकी थी। उसने बहुत ही कोमल स्वर में कहा, मैंने महसूस करना शुरू किया कि मैं हूँ, मेरा अस्तित्व है। इसके पहले मुझे कभी भी इस तरह अपने अस्तित्व का एहसास नहीं किया था। मैंने अपने शरीर को, इसकी गतिविधियों को बहुत बारीकी से देखना शुरू किया। मुझे लगने लगा कि मेरा शरीर मुझसे अलग है और मुझे एक तरह का डर भी महसूस हुआ। मेरे शिक्षक ने समझने वाले अंदाज में कहा, हाँ। और तुम जोसेफ? उसने कहा, मैंने बहुत ऊर्जावान महसूस किया। मैंने अपने हाथों और पैरों में एक नई ऊर्जा महसूस की। मेरी नींद काफ़ी अच्छी और गहरी थी। मैंने हरियाली और फूलों की खुशबू की खुशबू को बहुत तीव्रता से महसूस किया। मैंने हर एक चीज़ का आनंद लिया। उन्होंने कहा, बहुत बढ़िया। और तुम चार्ल्स? उसने कहा, मैंने भी यह सब महसूस किया और मैंने पहली बार एहसास किया कि पूरे दिन हम कितनी बातें करते हैं, जिसमें ज़्यादातर बेकार और बकवास होती हैं। मैंने ध्यान दिया कि बिना बातचीत किए मेरे तर्क ज़्यादा स्पष्ट होते हैं और मौन से मैं अपने और लोगों के कार्यों के पीछे के निहित अभिप्राय को ज़्यादा अच्छी तरह समझने लगा। शिक्षक ने कहा, हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। मैंने भी इसी तरह के अनुभव किए। और तुम हैरोटिन, तुम्हारा क्या अनुभव रहा? मैंने कहा, सारे दिन मेरे अंदर एक युद्ध चलता रहा। मैं ज़ोर से नहीं बोल पा रहा था, लेकिन मेरे मन में मैं स्वयं से ही वार्तालाप कर रहा था, जैसे कि मैं मन में कहता, वह बहुत खुश लग रहा है, वह अब यह कहने वाला है, वह यह सामान लेकर आएगा। तीसरे दिन तक आते आते मेरा यह मानसिक वार्तालाप बंद हुआ और मैं अपने परिवेश को बिना किसी वार्तालाप के देखने में सक्षम हुआ। मैंने यह भी ध्यान दिया कि मैं और मेरे दोस्त सभी पहले की अपेक्षा काफ़ी शांत थे और हमारी भावनात्मक प्रतिक्रिया भी बहुत कम रही। एक बार कोको ने मेरी घड़ी गिराकर तोड़ दी। मुझे थोड़ा क्रोध आया, लेकिन शीघ्र ही मैं शांत हो गया। जब मैंने देखा कि उसके चेहरे पर पछतावे का भाव है, मैंने सोचा, ठीक है, कोई बात नहीं, घटना तो घट ही चुकी है। उसने भी मेरी भावनाओं को समझा और पूरी घटना खत्म हो गई। हमारे शिक्षक ने कहा हाँ हमारी बातें हमारी भावनाओं से जुड़ी हुई होती हैं। लियो, अब तुम बताओ तुम्हारे क्या अनुभव रहे? लियो हम में से सबसे छोटा था। उसने कहा, मुझे यह सब देखकर बहुत मज़ा आ रहा था कि सभी लोग बिना किसी बातचीत के किस तरह अपना समय व्यतीत कर रहे हैं और सभी बिना किसी किसी शब्दों के एक दूसरे को समझ भी पा रहे हैं। हर इंसान सिर्फ़ अपने काम से मतलब रख रहा था और हर एक ने अपना उत्तरदायित्व अच्छे से निभाया। उन्होंने कहा, बहुत बढ़िया, और आजो तुम्हारे क्या अनुभव रहे? उसने कहा, मौन के दिनों में मेरी याददाश्त बहुत तेज हो गई। मुझे ऐसी बहुत सारी घटनाएँ याद आई जिन्हें मैं भूल चुका था, या फिर मुझे लगता कि, लगता ही नहीं था कि वे घटनाएँ और उनकी स्मृति मेरे मन में अब भी हैं। जब मैं तीन साल का था, तब की एक घटना मुझे याद आ गई और मैंने उस स्मृति का आनंद लिया। उन्होंने कहा, अच्छी बात है, अब हम मार्क से सुनेंगे और उसके पश्चात हम इस सत्र को खत्म करेंगे। मार्क ने कहा, मैंने ध्यान दिया कि हमारे चेहरे की अभिव्यक्ति, हमारे उठने बैठने का ढंग, हमारे शरीर की क्रियाएँ सभी कितनी अर्थपूर्ण हैं। पहले मैं इन सब के बारे में जरा भी जागृत नहीं था। शिक्षक ने कहा, बहुत अच्छा, हमारा यह सत्र बहुत ही मूल्यवान रहा और अब मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार पहाड़ पर कुछ बच्चे एक लंबी यात्रा कर रहे थे। चलते हुए उन्होंने एक काली दीवार दिखाई पड़ी, जिस पर लिखा था, एक समय इस दीवार के पीछे एक जंगल था, लेकिन यह मनुष्य की जीभ की लपटों से जल गया और विनष्ट हो गया। बच्चे बहुत आश्चर्य में पड़ गए कि इंसान की जीभ एक जंगल को कैसे जला सकती है।
एक बच्चे ने कहा, बात कुछ समझ में नहीं आई। चलो हम सभी मिलकर बैठते हैं और सोचते हैं। ज़रूर इन शब्दों का कोई और अर्थ है। वे सभी मिलकर वहाँ बैठ गए और उन शब्दों का सही अर्थ खोजने में लग गए। अचानक पहले बच्चे ने चिल्लाते हुए कहा, मुझे मालूम है, वह काली दीवार एक दुष्ट इंसान का हृदय है। दूसरे ने कहा हाँ और उसके गंदे और जहरीले शब्द ही आग की लपटें हैं। तीसरे ने कहा हाँ और वह जंगल मानव समाज है। एक परिवार, एक चर्च, एक ग्रुप, एक राष्ट्र, जो किसी भी तरह की बुरी और नकारात्मक बातचीत से नष्ट किया जा सकता है। सभी बच्चे शब्दों के सही अर्थ जानकर बहुत खुश थे कि उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण सीखा। और उसी वक्त उस पहाड़ पर उन्होंने निश्चय किया कि वे हमेशा अपनी वाणी पर नियंत्रण रखेंगे। इस कहानी को सुनाने के पश्चात हमारे शिक्षक ने बाइबल से यह शब्द पढ़े, तुम्हारी वाणी बिल्कुल सत्य होनी चाहिए, सटीक और बिना बढ़ा चढ़ा के बोली हुई। दूसरों के अभिप्राय के बारे में मत सोचो, उसके मास्टर्स उसके विचारों को जानते हैं और वह जिन कारणों की वजह से काम कर रहा है, हो सकता है वो कारण तुम्हारे मन में कभी आए ही ना हो। अगर तुमने किसी के विरुद्ध कुछ सुना है तो उसे दोहराओ मत। हो सकता है तुमने जो जो सुना है वो सच न हो, और अगर है भी तो कुछ न बोलना श्रेयस्कर है। बोलने के पहले अच्छी तरह सोचो ताकि तुम गलतफहमी का शिकार न हो जाओ। इन लाइंस को पढ़ने के पश्चात वह कुछ देर के लिए मौन हो गए। उसके बाद उन्होंने हमें जो भी पढ़कर सुनाया था उसकी एक प्रतिलिपि हमें देते हुए बोले, आशा करता हूँ कि तुम इन शब्दों को तब तक पढ़ोगे जब तक यह तुम्हारे हृदय की गहराइयों में न उतर जाए। मेरा सुझाव है कि तुम इन शब्दों को अच्छी तरह याद कर लो और जब भी अकेले रहो इनकी आवृत्ति करो। मैं चाहता हूँ कि जीवन के अंतिम क्षणों तक तुम मौन रहने का अभ्यास करो। तुम हमेशा इसमें कुछ न कुछ नया खोज पाओगे। प्रथम साल में एक दिन मौन रखो, फिर दो दिन, और धीरे धीरे इस समय को बढ़ाओ जब तक कि तुम साल में सात दिन मौन रहना न सीख जाओ। आज के लिए इतना ही। अगले ऑडियो में हम इस घटना को जारी रखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत आभार।